आज इस वीडियो में पढ़ेंगे हम the generation gap, BA1styearenglish का ये chapter है, थर्ड chapter है। इसमें पॉइंट्स बना रखे हैं और इन सभी पॉइंट्स में भी क्वेश्चन आंसर भी कवर हो जाएंगे। तो समझते हैं इस chapter को। According to writer there are three major elements which decide a person, a person's identity. According का मतलब होता है के अनुसार और राइटर का मतलब होता है लेखक। लेखक के अनुसार there are three major, major का मतलब होता है मुख्य। लेखक के अनुसार तीन मुख्य एलिमेंट्स होते हैं तत्व। एलिमेंट्स क्या होते हैं? तत्व। कि तीन तत्व होते हैं लेखक के अनुसार विच डिसाइड, जो डिसाइड करते हैं किस चीज़ को, ए पर्सन्स आइडेंटिटी। पर्सन व्यक्ति, आइडेंटिटी होती है पहचान। कि तीन एलिमेंट होते हैं जो किसी व्यक्ति की पहचान को डिसाइड करते हैं, बनाते हैं कि वो कैसी होगी। अब वो तीन कौन-कौन से हैं ये हम पढ़ेंगे आगे, थ्री पॉइंट्स में बता रखी हैं वो सारी बातें। फर्स्ट इज, जो पहला है, first is the character of a person's childhood. पहला एक व्यक्ति का कैसा कैरेक्टर होता है उसके चाइल्डहुड में। चाइल्डहुड होता है बचपन। चाइल्डहुड क्या होता है? बचपन। देन उस टाइम पर, कौन से टाइम पर? बचपन में। एवरी चाइल्ड, प्रत्येक बच्चा, वांट्स, चाहता है, टू बिकम, बनना, लाइक हिज पेरेंट, अपने माता-पिता की तरह। पेरेंट का मतलब होता है हिंदी में अभिभावक, या फिर तुम कह सकते हो और भी आसान भाषा में समझे तो माता पिता। माता और पिता दोनों को इकट्ठे रूप से कहा, क्या कहा जाता है? पेरेंट। फर्स्ट बताया है कैरेक्टर किसी भी चाइल्ड का या किसी भी पर्सन का, जब वो छोटा होता है, बचपन में उसका जो कैरेक्टर होता है वो, तब प्रत्येक बच्चा अपने माता-पिता की तरह बनना चाहता है। लड़का अपने पिता की तरह बनना चाहेगा, लड़की अपनी मम्मी की तरह। नेक्स्ट पॉइंट है सेकंड इज रेबिलियसनेस। रेबिलियसनेस क्या होता है? किसी भी चीज़ का क्या करना, विरोध करना। विरोध करना क्या कहलाता है? रेबिलियसनेस कहलाता है। In adolescent age, adolescent age में, अब एडोलेसेंट एज कौन सी होती है? ये स्पेलिंग थोड़ी सी मुश्किल है, ये दोनों ही, इनको ध्यान से याद करना, पार्ट में डिवाइड कर लेना। पहले री की स्पेलिंग याद कर ले, फिर ऐसे, बेली, ओ यू एस, फिर ओ यू एस के बाद में एन ई डबल एस हमें पहले से ही याद होता है बहुत बार, रेबिलियसनेस पूरा याद हो जाएगा, जिसका मतलब होता है विरोध करने की भावना। हम पढ़ रहे थे एडोलेसेंट, एडोलेसेंट एज जिसको हिंदी में किशोर अवस्था बोलते हैं, लेकिन हिंदी जानने से भी हमारा काम नहीं चलने वाला, हमें अच्छे से समझनी होगी ये कौन सी एज होती है। थर्टीन से नाइनटीन ईयर्स के बीच में जो भी बच्चे होते हैं वो क्या कहलाते हैं? एडोलेसेंट, किशोर अवस्था। थर्टीन से नाइनटीन ईयर्स के बीच की जो उम्र होती है उसको कौन सी अवस्था माना जाता है? किशोर अवस्था। तो एडोलेसेंट एज में, किशोर अवस्था में there is a wide gap, बहुत ज़्यादा, वाइड का मतलब होता है बहुत बड़ा और गैप का मतलब होता है अंतर, वाइड गैप ज़्यादा अंतर, ये आसान सा है, ज़्यादा अंतर। बिटवीन किस किस के बीच में, मैंने एक उसमें भी समझाया था, बिटवीन का मतलब होता है दो चीज़ों के बीच में एक बहुत बड़ा अंतर आ जाता है, किस किस के बीच में, between the ideas and aims of parents. Parents का हम ऊपर अभी अभी पढ़ के आए, पेरेंट्स का मतलब क्या होता है? माता पिता। बहुत ज़्यादा गैप आ जाता है विचारों में और जो उद्देश्य होते हैं ना, किसके उद्देश्य? माता पिता के विचार और उनके उद्देश्य और उद्देश्य, माता पिता के विचार और उद्देश्य एंड देयर चिल्ड्रन, और उनके बच्चों के जो विचार और उद्देश्य हैं उनमें क्या आ जाता है? वाइड गैप, बहुत बड़ा अंतर। यानी कि बच्चों के विचार और उनके एम और बन जाते हैं लेकिन पेरेंट्स के और होते हैं। इसी वजह से आपने भी नोटिस किया होगा कभी, अभी तुम भी उसी एज में होगी, कुछ, कुछ बच्चे तो थर्टीन से नाइनटीन अगर नहीं हो तो पहले हुए होंगे इस एज में, तो थोड़ा सा एक होता है जब भी पेरेंट्स कोई बात कहते तो हमें, मैंने कई सारे बच्चों को ऐसे कहते सुना है, आपको ज़रूर ज़्यादा ही पता है, ये तो ऐसे होती है ये चीज़, मतलब वो एक विरोध आ जाता है कि हम कुछ भी चूज करने की बात हो वो, वो, वो चीज़ चूज करना नहीं पसंद करते जो उनके पेरेंट्स चाहते हैं। यानी कि वो खुद ये चाहते हैं कि हम अपने विचार हैं हमारे और हम अपनी मनपसंद का कोई भी एम बनाएं। तो ऐसा कुछ देखने को मिलता है ये एडोलेसेंट एज में। अंतर आ जाता है, पेरेंट्स के कुछ और विचार होते हैं लेकिन बच्चों के विचार कुछ और होते हैं, और ये वाइड गैप आ जाता है, अंतर आ जाता है दोनों के विचारों में, दोनों के उद्देश्यों के बीच में। उद्देश्य किस किस के हैं? पेरेंट्स, माता पिता के और उनके बच्चों के। This gap is called generation gap, और यही हमारा टाइटल है इसका, chapter का। और इस ये जो गैप है इसको क्या कहा जाता है? Generation gap. जनरेशन क्या होती है? पीढ़ी।
जनरेशन क्या होती है? पीढ़ी। पीढ़ियों के बीच में अंतर। एक पीढ़ी तो माता पिता वाली होगी और दूसरी बच्चों वाली, तो दोनों के बीच में ये जो अंतर है इसको क्या कहा जाता है? Generation gap. और वास्तव में Generation Gap किसके बीच में होता है? दोनों पीढ़ियों के उद्देश्यों और विचारों के बीच में। सो, इसलिए rebelliousness is common in them. इस अवस्था में, किशोर अवस्था में उनके बीच विरोध की भावना एक सामान्य बात है। कॉमन का मतलब होता है सामान्य, जो सभी के अंदर हो। It is not always negative. Negative का मतलब नकारात्मक। ये रेबिलियसनेस जो होती है, विरोध की जो भावना होती है बच्चों में, ये हमेशा नकारात्मक नहीं होती, बुरी नहीं होती। इट्स पॉजिटिव फॉर्म, ये पॉजिटिव फॉर्म भी होती है। बच्चे कुछ करना चाहते हैं और वो अचीव भी कर लेते हैं, ऐसी बात नहीं है, हमेशा नेगेटिव भी नहीं होती। लेकिन ये जो विरोधी भावना है इसकी पॉजिटिव फॉर्म जो होती है, ट्रांसफॉर्म्स, बदल देती है ए पर्सन, एक व्यक्ति को इन रिस्पॉन्सिबल वन, एक जिम्मेदार व्यक्ति के रूप में उसको बिल्कुल पूरी तरह से बदल देती है। ट्रांसफॉर्म का मतलब होता है बदलना, रिस्पॉन्सिबल होता है जिम्मेदार। थर्ड एलिमेंट, तीसरा और लास्ट का एलिमेंट है, is nature and need of the times, कि उस समय जो समय है वो कैसा है। नेचर का मतलब होता है कैसा होना और नीड का मतलब होता है मांग या आवश्यकता, कि उस समय जो टाइम है उसकी क्या आवश्यकता है और किस तरह का उसका नेचर है, यानी कि टाइम की ज़रूरत क्या है, कहने का ये मतलब है। और ज़रूरत के अनुसार it brings a lot of different qualities in a person, और टाइम की मांग के अनुसार अलग-अलग क्वालिटीज़, क्वालिटीज़ का मतलब सभी बच्चों को पता होना चाहिए, गुण, अलग-अलग गुण आते हैं किसी भी व्यक्ति में। दे हेल्प द सोसाइटी, और जो व्यक्ति हैं वो हेल्प करते हैं किसकी, सोसाइटी की, समाज की, विद न्यू इन्वेंशन, नए आविष्कारों से। इन्वेंशन का मतलब होता है आविष्कार, नए आविष्कारों से। साइंटिफिक होता है वैज्ञानिक, और डिस्कवरी का मतलब क्या होता है, खोज, नई खोज और आविष्कारों से वो सोसाइटी की मदद करते हैं। लेकिन ये थर्ड स्टेज कब आती है, अडल्टहुड में। अडल्टहुड कब आता है, 19 के बाद जो बच्चे होते हैं उनको किस में शामिल कर लिया जाता है कि उनमें कौन सी अवस्था आ गई, अडल्टहुड की अवस्था आ गई, 90 के बाद आती है ये स्टेज, ये एलिमेंट, ये तत्व देखने को मिलता है किसमें, बच्चों में, पर्सन्स में, व्यक्तियों में। तो ये थी थ्री स्टेज जो बताई राइटर ने कि किसी भी व्यक्ति को अपनी पहचान बनाने के लिए इन जो तीन अलग-अलग एलिमेंट हैं ये आते हैं, और ये जीवन की तीन स्टेज भी होती हैं। जैसे पहला बताया चाइल्डहुड का, क्लियर? सेकंड बताया कौन सा? एडोलेसेंट एज का, यानी तेरह से उन्नीस साल की अवस्था में, उन्नीस साल के बाद हमें कौन सी देखने को मिलती है? ये ये जो थर्ड जो है, वैसे पॉइंट फोर्थ है, लेकिन बच्चों वैसे ये थर्ड एलिमेंट है। नाइन्टी के बाद ये जो थर्ड एलिमेंट है, ये वाली चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं। इसमें एक उदाहरण दे रखा है मार्टिन लूथर का कि उस टाइम पे जो चर्च है उसमें करप्शन बहुत ज़्यादा था, तो वो समय की मांग थी कि उसमें सुधार हो, और समय की मांग के अनुसार ही वो इतने फियरलेस बन गए कि उन्होंने काफ़ी मतलब काफ़ी वहाँ पे काफ़ी उसको क्रिटिसाइज़ किया गया था मार्टिन लूथर को, लेकिन फिर भी उसने जो है उसमें धर्म में सुधार किए। तो वो समय की मांग थी कि उसने मार्टिन लूथर को इतना अच्छा व्यक्ति बना दिया, इतना फेमस बना दिया, और अगर टाइम की मांग नहीं होती तो वो भी एक साधारण सा पादरी होता किसी चर्च का। एक बार इसको रीड भी कर लेना, आपके पास कोई बुक हो तो क्वेश्चंस का काम आपका इसी वीडियो से चल जाएगा। या तो इस पॉइंट से पूछे जाते हैं कि थर्ड एलिमेंट कौन सा है, उसमें आप ये पूरा लिख सकते हो। और एक ये आता है, दोनों इसी में से आ जाते हैं कि जो टाइटल है इस chapter का the generation gap, वो क्या होता है, या फिर रेबिलियसनेस क्या है, दोनों ही आप ये पॉइंट लिख दोगे। और अगर ये आ जाए कि फर्स्ट कौन सा है, फर्स्ट एलिमेंट कौन सा है, तो उसमें आप क्या यहीं से शुरुआत कर दोगे, कर दोगे कि अकॉर्डिंग टू राइटर तीन एलिमेंट होते हैं और उनमें से फर्स्ट कौन सा है, कैरेक्टर है। लॉन्ग आ जाए तो उसमें आपने सारे याद कर रखे हैं, फर्स्ट से लेकर फोर्थ पॉइंट तक आप सारा लिख दोगे। तो ये थी आज की वीडियो, उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अच्छे से याद करना, समझना, और जो बच्चे कमज़ोर हैं, इंग्लिश कम आती है, उनके लिए एक सुझाव है कि वो क्वेश्चंस को लिख लिख के याद करें। लिख के याद करोगे तो लॉन्ग टाइम तक वो याद रहते हैं।